नमस्कार वण इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है विश्व किर्केट में कई ऐसे उधारण है जब कोई खिलाडी टीम में आया तो गेंदबाज के तौर पर और बन गए दुनिया के बहतरीन बल्लेबाज उनमें से एक नाम सनत जैसुरिया का भी है शुरिलंका के महान खिलाडी सनत जैसुरिया की कहानी भी कुछ ऐसी ही थी शुरुवाती दौर में सनत जैसुरिया नीचले करम में बल्लेबाजी करते थे और गेंदबाज के तौर पर वो टीम में आये थे मगर एक विश्व कप ने उनकी जिंदगी बदल दी 1996 विश्व कप सनत जैसुरिया की जिंदगी का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट रहा लेकिन विश्व कप पर जाने से पहले आपको थोड़ा पीछे की जानकारी दे देते हैं जैसुरिया ने 1989 में MCG में अस्टोलिया के खिलाब देब्यू किया था वो पांचवे नंबर पर बल्लेबाजी करने उतरे और महस्तीन रन बना कर आउट हो गए जैसुरिया का करियर की शुरुवात बेहत खराब रही और ये सिलसिला चार सालों तक चला जैसुरिया ने 33 पारियों तक एक भी अर्दश्य तक नहीं लगाया इसके बाद डेब्यू के 5 साल बाद उन्होंने न्यूजलेंड के खिलाब बतोर आपनर 140 रन ठोक दिये लेकिन इतना काफी नहीं था क्योंकि उनकी बल्लेबाजी में कंसिस्टेंसी नहीं थी इसके बाद साल 1996 में शुरिलंका की कोच देव वाटमूर थे और पूरी शुरिलंकाई टीम इस बाद की चर्चा कर रही थी कि कैसे ज्यादा ज्यादा रन बनाये जाए चुकि उस दौर में अमूमन टीमें पहले 40 ओवरों में अराम से खिलती थी और आकरी के 10 ओवरों में तावर तोड रन बनाती थी लेकिन कोच और कप्तान रन तुंगा ने पहले 15 ओवर में तेजी से रन बनाने का प्लान बनाया और उसकी जिम्मेदारी दी गई सनत जैसुरिया को सनत जैसुरिया ने एक इंटर्वियू में बताया था टीम मेनेजमेंट ने पाया कि मैं नंबर 7 के लायक नहीं हूँ क्योंकि वहां मेरा सही से इस्तमाल नहीं हो पा रहा था फिर उन्हें लगा कि अगर मुझे आपनिंग पर उतारा जाया और मैं तेजी से रन बनाओ तो आने वाले बल्ले बाजों पर ज्यादा दबाव नहीं रहेगा श्रिलंकाई टीम ने वर्ल्ड कप जैसे बड़े टोनामेंट में सनत जैसुरिया को बतार ओपनर खिलाने का जुवा खेला जैसुरिया ने 1996 के विश्व कप में श्रिलंकाई टीम को हर मैच में तुफानी शुरुआ दिला दी पहले 15 ओबर में जैसुरिया और कालू वितरना मिलकर गेंदबाजों पर तूट पड़ते थे और विरोधी टीम बैक फूट पर आ जाती थी नतीजा ये हुआ कि श्रिलंकाई टीम वर्ल्ड कप 1996 में एक भी मैच नहीं हारी और आखिरकार में उन्होंने खिताब भी अपने नाम कर लिया आपको बता दे उस साल उस विश्व कप में जैसुरिया ने 221 रन बनाए थे और 6 विकेट अपने नाम किये थे जबकि साथ क्याच भी उन्होंने लपके और उन्हे प्लेयर अप दे टोडामेंट का अवार्ड भी मिला तो ये थी जैसुरिया की कहानी आपको ये वीडियो कैसे लगा आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताए साथ ही हमारे One India Hindi YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले